Hey guys, welcome to the study with Mayank. मैं हूं आपका मयंक। आज हम लोग Test-36 के अंतर्गत UPSC Prelims से संबंधित भारत और विश्व भूगोल के प्रश्नों को देखेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। देखते हैं हमें क्या-क्या डिस्कस करना है यहाँ पर। आज का पहला प्रश्न है, अरब सागर के भारतीय द्वीपों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पूछा गया है कौन सा कथन सही है। संपूर्ण द्वीप समूह प्रवाल निक्षेपों से निर्मित है। इन द्वीपों के पूर्वी समुद्री तटों पर तूफानी समुद्री पुलिन पाए जाते हैं। सैडल चोटी इस क्षेत्र की सबसे ऊंची पर्वत चोटी है। अरब सागर के द्वीपों में आपके दो द्वीप हैं, एक तो आपका लक्षद्वीप है और दूसरा यहाँ पर जो है वो है मिनिकाय। यानी दूसरा द्वीप जो है ये मिनिकाय है और ये यहाँ के दो प्रमुख द्वीप हैं। और ये द्वीप 8 डिग्री उत्तरी से लेकर 12 डिग्री उत्तरी अक्षांश और 71 डिग्री पूर्व से लेकर 74 डिग्री पूर्व देशांतर के बीच में फैले हुए हैं। ये द्वीप केरल तट से 280 किलोमीटर से लेकर 480 किलोमीटर की दूरी पर स्थित हैं और संपूर्ण द्वीप समूह जो है प्रवाल निक्षेपों से निर्मित है। तो यहाँ पर आपका पहला वाला कथन बिल्कुल सही है। देखिए यहाँ पर अगर हम बात करें तो यहाँ पर लक्षद्वीप और मिनिकाय के अलावा टोटल 36 द्वीप हैं और 36 में से 11 पर जो है मानवीय आवास है, जिनमें आपका जो मिनिकाय द्वीप है ये सबसे बड़ा द्वीप है और इसका क्षेत्रफल 453 वर्ग किलोमीटर है। लक्षद्वीप के अधिकांश द्वीप पूर्वी समुद्री तटों पर तूफान निर्मित पुलिन और पश्चिमी लैगून तटों पर रेतीले पुलिन द्वारा ये चिन्हित हैं। तो यहाँ पर आपका सेकंड वाला कथन भी यहाँ पर सही है। देखिए तीसरा वाला कथन यहाँ पर गलत है। जो सैंडल पीक है, सैंडल चोटी की बात हो रही है, ये अंडमान और निकोबार द्वीप समूह की चोटी है, ना कि लक्षद्वीप समूह की। तो सैंडल चोटी अंडमान और निकोबार द्वीप समूह की सबसे ऊंची चोटी है और ये बंगाल की खाड़ी के जो द्वीप समूह है यहाँ पे पड़ती है, ना कि आपके अरब सागर में। तो आपका तीसरा वाला कथन यहाँ पर गलत हो जाएगा। यहाँ पर आपका केवल एक और दो कथन सही है, तो आपका सही आंसर है पहले का ए, केवल एक और दो। दूसरा प्रश्न है आपका, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पूछा गया है कौन सा कथन सही है। एक वायुराशि लगभग एक समान भौतिक गुणों को प्रदर्शित करने वाले अपेक्षाकृत विस्तृत क्षेत्र को आच्छादित करने वाली वायु का भाग है। वायु राशि में तापमान और नमी में नगण्य ऊर्ध्वाधर भिन्नता होती है। जब दो विपरीत उष्ण और ठंडी वायु राशियां मिलती हैं तो वे वाताग्र का निर्माण करती हैं। देखिए वायु राशि किसे कहते हैं पहले ये जान लीजिए। तापमान, आर्द्रता आदि जैसे लगभग एक समान गुणों को दर्शाने वाली अपेक्षाकृत एक वृहद क्षेत्र को आच्छादित करने वाली वायु के एक भाग को वायु राशि कहा जाता है। और एक वायु राशि में तापमान और आर्द्रता संबंधी क्षैतिज भिन्नताएं बहुत कम होती हैं। तो यहाँ पर आपका पहला वाला कथन बिल्कुल सही है। यहाँ पे लिखा हुआ है वायु राशि में तापमान और नमी में नगण्य ऊर्ध्वाधर भिन्नता होती है। नहीं, ऊर्ध्वाधर भिन्नता नगण्य नहीं होती है, बल्कि क्षैतिज भिन्नता जो होती है वो नगण्य होती है। आप ऊर्ध्वाधर और क्षैतिज का मतलब आप नहीं जानते तो फिर से बता देता हूँ।
ये जो इस तरह का जो भाग है ये क्षैतिज बोला जाएगा। ऊर्ध्वाधर का मतलब होता है लंबवत, यानी ऊपर की ओर उठ रही कोई वायु राशि को ऊर्ध्वाधर बोला जाएगा, और इस तरह समतल पर बह रही कोई वायु राशि है उसको क्षैतिज बोला जाएगा। तो वायु राशि के तापमान में और नमी में नगण्य क्षैतिज भिन्नता होती है, ना कि ऊर्ध्वाधर भिन्नता। तो यहाँ पर आपका सेकंड वाला कथन जो है ये गलत हो जाएगा। तीसरा वाला कथन यहाँ पर बिल्कुल सही है। वाताग्र जो होते हैं वो मध्य अक्षांशों में ही निर्मित होते हैं और तीव्र तापमान और तापमान प्रवणता इनकी विशेषता होती है। ये तापमान और वायुदाब जैसी मौसमी परिस्थितियों में आकस्मिक परिवर्तन ले आते हैं और इसी कारण वायु जो होती है ऊपर उठती है, बादल बनते हैं और वर्षा होती है। वाताग्रों के कारण मौसम में होने वाले आकस्मिक परिवर्तन आमतौर पर वाताग्र क्षेत्र में विक्षोभ और उनके संचलन के कारण प्रकृति में सदैव आकस्मिक होते हैं। यानी जब दो वायु राशियां मिलती हैं तो एकदम वाताग्र जैसा माहौल बन जाता है और आप देखते होंगे अचानक से ओले वगैरह गिर, गिर जाते हैं, बहुत भयंकर बारिश होती है। तो वो तभी होता है जब दो विपरीत उष्ण और ठंडी वायु राशियां मिलती हैं और ऐसे करके वो वाताग्र का निर्माण करती हैं। तो यहाँ पर आपका केवल एक और तीन कथन सही है, तो आपका सही आंसर है सेकंड का सी, केवल एक और तीन। तीसरा प्रश्न है आपका, समुद्र विज्ञान ओशियानोग्राफी के संदर्भ में एक खाड़ी है, छोटा जल निकाय जो तीन ओर से भूमि से घिरा हुआ है और इसका चौथा किनारा यानी मुहाना महासागरों की ओर खुला हुआ होता है। बड़ा जल निकाय जिसका मुहाना कभी-कभी संकीर्ण और जो लगभग पूरी तरह से भूमि से घिरा हुआ होता है। यह सामान्यतः महाद्वीपों या द्वीपों के बीच या दो बड़े जल निकायों के बीच जल का संकीर्ण मार्ग है। यह दो बड़े भूभागों को जोड़ने वाला भूमि का संकीर्ण खंड है। देखिए, आपने दो शब्द सुने होंगे, एक शब्द होता है आपका बे, ठीक है, और दूसरा शब्द जो होता है वो होता है गल्फ। हालांकि हिंदी में इन दोनों का जो अर्थ है वो खाड़ी ही है, हिंदी में इन दोनों का जो अर्थ है वो खाड़ी से ही लिया जाता है, लेकिन अंग्रेजी में जो इसका अर्थ है बे और गल्फ का, इसमें बहुत अंतर है, वो अंतर जान लीजिए। यहाँ पर जो बात हो रही है वो बे की बात हो रही है, यानी यहाँ पर जो बे ऑफ बंगाल वाली जो खाड़ी है उसकी बात हो रही है, गल्फ वाली की नहीं हो रही है, ठीक है, ये ध्यान देना। तो आपने अगर भारत का मैप देखा है और आपने अगर मैप नहीं देखा है तो मैं यहाँ पर डेमोस्ट्रेट कर दे रहा हूँ बनाकर, जिससे कि आप समझ जाएंगे। कुछ इस तरह से आपका भारत है, ठीक है, ये कुछ इस तरह से आपका भारत ये है, मैप है, ठीक है। यहाँ पर आपकी क्या है, बंगाल की खाड़ी, बे ऑफ बंगाल है। आप यहाँ पर देख पा रहे हैं कि इसका एक साइड, ये वाली साइड इससे स्थल से घिरी हुई है, इसके ऊपरी साइड स्थल से घिरी हुई है और इसकी ये वाली साइड भी स्थल से घिरी हुई है। और नीचे की तरफ आपका जो है यहाँ पर क्या है, हिंद महासागर है, यहाँ पर आपका हिंद महासागर फैला हुआ है। तो आप देख पा रहे हैं कि खाड़ी जो है वो छोटा जल निकाय है, तीन ओर से भूमि से घिरा हुआ है और इसका चौथा किनारा जो है यानी मुहाना जो है वो महासागरों की ओर खुला हुआ है और आप बिल्कुल यहाँ पर देख पा रहे हैं। तो ये आपका खाड़ी बोला जाता है, ठीक है, यानी बे ऑफ बंगाल, इसका एक अच्छा उदाहरण है। अब यहाँ पर सेकंड वाला जो ऑप्शन बताया गया है बड़ा जल निकाय, देखिए ये जो है ये गल्फ की विशेषता है। गल्फ जो है आपका एक बड़ा जल निकाय होता है और इसका मुहाना कभी-कभी संकीर्ण होता है जो लगभग पूरी तरह से भूमि से घिरा हुआ होता है। तो इसका एक अच्छा एग्जाम्पल मैं आपको बता दे रहा हूं, इसका अच्छा एग्जाम्पल है आपका गल्फ ऑफ मैक्सिको।
गल्फ ऑफ मैक्सिको, ठीक है। अब यहाँ पर सी वाला जो उदाहरण बताया गया, सी वाले में स्टेटमेंट में जो बात बोली गई है वो आपका जल डमरू का बोला गया है। जो आपका जल डमरू होता है तो जल डमरू की विशेषता बताई गई है। तो जल डमरू मध्य जो है जल का संकीर्ण मार्ग है जो आमतौर पर महाद्वीपों या द्वीपों के बीच या दो बड़े जला जल निकायों के बीच स्थित होता है। तो आपका यहाँ पर सही जो आंसर है आपका तीसरे का ए वाला है। तो हमेशा याद रखना है आपको, बे और गल्फ में अंतर होता है। हालांकि हिंदी में इन दोनों के नाम जो है खाड़ी ही निकल कर आती हैं दोनों के अर्थ, तो आपको कहीं कंफ्यूज नहीं होना है। एग्जाम में भी आप क्वेश्चन अटेम्प्ट करते हैं तो आपको हिंदी के साथ साथ अंग्रेजी वाले पोर्शन पर भी नजर मार लेनी है ताकि आपका जो आंसर है वो गलत ना हो। चौथा प्रश्न है आपका, वैश्विक जलवायु पर सौर गतिविधि के प्रभाव के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पूछा गया है कौन सा कथन सही है। ज्वालामुखी उद्गार पृथ्वी की सतह तक पहुंचने वाले सौर विकिरण को कम करते हैं। सौर कलंकों की संख्या में कमी का संबंध ठंडे और आर्द्र मौसम की स्थिति से है। देखिए, उच्च तीव्रता वाले भूकंप के ज्वालामुखी उद्गार वैश्विक जलवायु को प्रभावित कर सकते हैं और ये पृथ्वी की सतह तक पहुंचने वाले सौर विकिरण की मात्रा को कम कर सकते हैं। ज्वालामुखी उद्गार से वातावरण में बहुत सारे एरोसॉल यानी ये छोटे छोटे धूल के कण होते हैं, ये पहुंच जाते हैं। इसकी वजह से क्या होता है, और इसकी वजह से ये होता है कि ये जो सौर विकिरण है उसको ये अवशोषित कर लेते हैं। तो ऐसे करके यहाँ पर पृथ्वी तक पहुंचने वाला सौर विकिरण जो होता है वो कम हो जाता है और ये एरोसॉल जो है काफ़ी समय तक वातावरण में बने रहते हैं। तो यहाँ पर आपका पहला वाला कथन बिल्कुल सही है। सौर कलंक की बात कर लेते हैं। सौर कलंक का मतलब होता है सूर्य के धब्बे, यानी सौर का मतलब है सौर धब्बे या सूर्य कलंक सूर्य की सतह पर ठंडे स्थान होते हैं और ये धब्बे बाकी सतह की तुलना में लगभग एक तिहाई ठंडे होते हैं। जब सौर कलंकों की संख्या में वृद्धि होती है, यानी ध्यान देना, जब सौर कलंकों की संख्या में कमी नहीं बल्कि वृद्धि होती है तो क्या होता है, तो इसका संबंध ठंडे और आर्द्र मौसम की स्थिति से है और यहाँ पर फिर अधिक तूफान आते हैं। तो यहाँ पर आपका सेकंड वाला गलत हो जाएगा। सौर कलंकों की संख्या में कमी हो जाएगी तो मौसम ठंडा नहीं होगा धरती पर, बल्कि गर्मी बढ़ जाएगी। और जब सौर कलंक ज़्यादा होंगे सूर्य पर तो क्या होगा, सूर्य की किरणें कम आएंगी और हमारे यहाँ क्या है, ठंडापन, यानी कि हमारे यहाँ अधिक ठंड, मौसम अधिक ठंडा हो जाएगा और आर्द्र हो जाएगा और तूफान भी बढ़ जाएंगे। तो यहाँ पर आपका केवल पहला वाला कथन सही है, आपका सही आंसर है चौथे का एक, केवल एक। पांचवा प्रश्न है आपका, प्रायद्वीपीय पठार के पूर्वोत्तर विस्तार के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पूछा गया है कौन सा कथन सही है। भीमा भ्रंश द्वारा पूर्वोत्तर भागों को छोटा नागपुर पठार से पृथक किया जाता है। मेघालय का पठार प्रायद्वीपीय पठार का उत्तर पूर्वी विस्तार है।
पूर्व, पूर्वोत्तर का पठार मुख्य प्रायद्वीपीय पठार का विस्तार है और हिमालय की उत्पत्ति के समय भारतीय प्लेट के उत्तर पूर्व की ओर संचरण के दौरान बहिर्जनित और अंतर्जनित बलों की अंतरक्रियाओं के परिणाम स्वरूप एक बहुत बड़ा भ्रंश क्रिएट हो गया और इस भ्रंश को मालदा गैप के नाम से जाना जाता है। ध्यान देना, इसको मालदा गैप के नाम से जाना जाता है। तो मालदा भ्रंश द्वारा पूर्वोत्तर भागों को छोटा नागपुर पठार से पृथक किया जाता है, ना कि भीमा भ्रंश से। तो आपका पहला वाला कथन गलत हो जाएगा। भीमा भ्रंश जो है वो महाराष्ट्र राज्य में भीमा नदी के बेसिन में पड़ता है। सेकंड वाला कथन यहाँ पर बिल्कुल सही है। उत्तर पूर्व में करबी एंगलोंग और मेघालय का पठार और पश्चिम में राजस्थान भी प्रायद्वीपीय खंड का ही एक विस्तार है। तो यहाँ पर आपका सेकंड वाला कथन सही है। तो यहाँ पर आपका सही आंसर है पांचवें का बी, केवल सेकंड। छठवां प्रश्न है आपका, सौरमंडल के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? आपको कूट का प्रयोग करके सही उत्तर का चयन करना है। बुध एकमात्र ऐसा ग्रह है जिसका कोई उपग्रह नहीं है। सौरमंडल के सभी ग्रह पूर्व से पश्चिम की ओर अपनी धुरी पर घूमते हैं। सौरमंडल में क्षुद्र ग्रह पट्टी मोटे तौर पर बृहस्पति और शनि ग्रहों की कक्षाओं के बीच स्थित है। देखिए, हमारे सौरमंडल में एक सूर्य तारा है और इसके चारों ओर आठ ग्रह जो हैं चक्कर लगाते हैं। इसके अलावा बहुत से अनगिनत छोटे छोटे पिंड भी चक्कर लगाते हैं। तो हम इन आठ ग्रहों की बात करें तो यहाँ पर आपका बुध और आपका एक ग्रह और है शुक्र, ये दो ऐसे ग्रह हैं जिनके कोई उपग्रह नहीं है। तो आपका पहला वाला कथन गलत हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे लिखा हुआ है बुध एकमात्र ऐसा ग्रह है जिसका कोई उपग्रह नहीं है। ऐसा नहीं है, हमारे सौरमंडल में बुध और शुक्र के अलावा किसी के पास कोई उपग्रह नहीं है। तो यहाँ पर यह कहना गलत हो जाएगा कि बुध एकमात्र ऐसा उपग्रह है जिसका कोई उपग्रह नहीं है। तो इस आधार पर आपका पहला वाला कथन गलत है। अब देखिए, ध्यान देना, यहाँ पर यहाँ पे बताया गया है सौरमंडल के सभी ग्रह पूर्व से पश्चिम की ओर अपनी धुरी पर घूमते हैं। तो ये सेकंड वाला भी गलत है। शुक्र और एक ग्रह और है हमारा अरुण। तो शुक्र और अरुण को छोड़कर हमारे सौरमंडल में सभी ग्रह उत्तरी ध्रुव के ऊपर से देखे जाने पर वामावर्त यानी पश्चिम से पूर्व की ओर घूर्णन करते हैं, और ये जो दोनों ग्रह हैं ये पूर्व से पश्चिम घूर्णन करते हैं। तो यहाँ पर शुक्र और अरुण का जो परिक्रमा पथ है वो बाद बाकी की तुलना में अलग है। तो यहाँ पर आपका सेकंड वाला कथन गलत हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे लिखा हुआ है सौरमंडल के सभी ग्रह पूर्व से पश्चिम की ओर अपनी धुरी पर घूमते हैं, जो कि गलत है। पूर्व से पश्चिम आपके शुक्र और अरुण घूमते हैं, बाद बाकी जो ग्रह हैं वो वामावर्त यानी पश्चिम से पूर्व की दिशा में घूमते हैं। तीसरा वाला कथन जो है ये भी गलत है। अब देखिए, यहाँ पर जो आपकी क्षुद्र ग्रह की पट्टी है ये मंगल और बृहस्पति की कक्षाओं के बीच में पाई जाती है, न कि बृहस्पति और किसके, शनि की ग्रह कक्षाओं के बीच में। यानी कि ये मंगल और बृहस्पति की कक्षाओं के बीच में क्षुद्र ग्रह पट्टी पाई जाती है। तो यहाँ पर आपका तीसरा वाला कथन भी गलत हो जाएगा। यहाँ पर आपका कोई भी कथन सही नहीं है, तो आंसर है आपका छठवें का डी, उपर्युक्त में से कोई नहीं।
सातवां प्रश्न है आपका, भारत में पाए जाने वाले अपवाह प्रतिरूप के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पूछा गया है कौन सा कथन सही है। सोन और नर्मदा नदियां अरीय अपवाह प्रतिरूप का अनुसरण करती हैं। गंगा और ब्रह्मपुत्र नदियां एक जालीनुमा अपवाह प्रतिरूप का अनुसरण करती हैं। लोकटक झील में मणिपुर नदी का अपवहन अवकेंद्रीय अपवाह प्रतिरूप का अनुसरण करता है। देखिए, बात कर लेते हैं अरीय अपवाह प्रतिरूप की। तो जब नदियां किसी पर्वत से निकलकर सभी दिशाओं में बहती हैं तो इसे अपवाह का अरीय प्रतिरूप बोला जाता है। यानी कि यहाँ पर इसको क्या बोला जाता है, अपवाह का अरीय प्रतिरूप। यानी कहीं पर्वत से निकलकर नदी जो है सभी दिशाओं में फैल जाए तो इसे अपवाह का अरीय प्रतिरूप बोलते हैं। तो अमरकंटक पर्वत श्रृंखला से निकलने वाली नदियों में आपकी सोन और नर्मदा हैं, तो ये दोनों नदियां भी अरीय अपवाह प्रतिरूप का अनुसरण करती हैं। तो यहाँ पर आपका पहला वाला कथन सही है। सेकंड वाला कथन यहाँ पर ये सही नहीं है। देखिए, ये जो आपकी गंगा और ब्रह्मपुत्र नदियां हैं ये जालीनुमा का प्रतिरूप का अनुसरण नहीं करती हैं, बल्कि ये जो आपका वृक्षाकार प्रतिरूप होता है उसका अनुसरण करती हैं। तो यहाँ पर आपका सेकंड वाला कथन गलत हो जाएगा। वृक्षाकार की अगर हम बात करें तो जो अपवाह प्रतिरूप वृक्ष की शाखाओं के अनुरूप हो उसे वृक्षाकार प्रतिरूप कहा जाता है, और उत्तरी मैदान की नदियों में गंगा और ब्रह्मपुत्र जो है वो इसी श्रेणी में आती हैं। बात करें हम जालीनुमा प्रतिरूप की, तो जब मुख्य नदियां एक दूसरे के समानांतर बहती हैं और सहायक नदियां उनके समकोण पर मिलती हों तो ऐसे प्रतिरूप को जालीनुमा प्रतिरूप कहा जाता है। तो सिंहभूम, जो आपकी सिंहभूम पठार में सुवर्ण रेखा नदी है, वैतरणी नदी है, ब्राह्मणी नदी है, तो ये आपकी जालीनुमा प्रतिरूप का एक अच्छा उदाहरण है। तो यहाँ पर आपका सेकंड वाला कथन गलत हो जाएगा। तीसरा वाला कथन यहाँ पर ये आपका जो है ये बिल्कुल सही है। यहाँ पर अवकेंद्रीय अपवाह की बात हो रही है, तो जब सभी दिशाओं से नदियां बहकर किसी झील या गर्त में विसर्जित हो जाती हैं तो ऐसे प्रतिरूप को अवकेंद्रीय प्रतिरूप कहा जाता है। तो लोकटक झील मणिपुर नदी और कई सहायक नदियों द्वारा पोषित है और इस प्रकार ये प्रतिरूप का अनुसरण करती है। तो यहाँ पर आपका केवल एक और तीन कथन सही है, तो आपका सही आंसर है सातवें का सी, केवल एक और तीन। आठवां प्रश्न है आपका, पश्चिमी विक्षोभों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पूछा गया है कौन सा कथन यहाँ पर सही है। पहला है, ये पश्चिमी एशिया के उष्णकटिबंधीय क्षेत्रों में उत्पन्न होते हैं। ये पश्चिमी जेट धाराओं के द्वारा भारत में संचालित होते हैं। ये शीत ऋतु में उत्तरी भारत में वर्षा लाते हैं। जब पश्चिमी विक्षोभ किसी क्षेत्र में आते हैं तो रात के समय तापमान में गिरावट देखी जाती है। देखिए, आपका पहला वाला जो कथन है ये सही नहीं है। यहाँ पर बोला गया ये पश्चिमी एशिया के उष्णकटिबंधीय क्षेत्रों में उत्पन्न होते हैं, जो कि गलत है। देखिए, ये पश्चिमी विक्षोभ जो है भूमध्य सागरीय क्षेत्र में उत्पन्न होने वाला एक बहिरुष्ण कटिबंधीय तूफान है, यानी शीतोष्ण कटिबंधीय तूफान है, जिसके कारण भारतीय उपमहाद्वीप के उत्तरी भागों में शीत ऋतु में अचानक से वर्षा होती है। तो यहाँ पर ये ध्यान देना, ये उष्णकटिबंधीय नहीं है बल्कि बहिरुष्ण कटिबंधीय या फिर शीतोष्ण कटिबंधीय क्षेत्रों में उत्पन्न होने वाले हैं। यहाँ पर आपका पहला वाला कथन जो है गलत हो जाएगा।
सेकंड वाला जो कथन है आपका, ये वाला कथन आपका सही है, यानी कि ये पश्चिमी जेट धाराओं के द्वारा भारत में संचालित होते हैं, तो यहाँ पर आपका सेकंड वाला कथन बिल्कुल सही है। थर्ड वाला कथन यहाँ पर ये शीत ऋतु में उत्तरी भारत में वर्षा लाते हैं, तो देखिए यहाँ पर तीसरा वाला कथन बिल्कुल सही है, यानी पश्चिमी विक्षोभ भूमध्य सागर, कैस्पियन सागर और काला सागर के ऊपर से आर्द्रता प्राप्त कर लेते हैं और इस प्रकार से वो पश्चिमी भारत में, यानी सॉरी उत्तरी भारत में ये वर्षा लाते हैं। तो यहाँ पर आपका तीसरा वाला कथन यहाँ पर सही है। चौथा वाला कथन यहाँ पर गलत है। देखिए पश्चिमी विक्षोभ जब आते हैं तो सामान्यतः क्या होता है, रात के सामान्य तापमान में यहाँ पर वृद्धि हो जाती है, गिरावट नहीं होती है बल्कि तापमान में वृद्धि देखने को मिलती है, अचानक से गर्मी बढ़ जाती है सर्दियों में, तो ये इनके आने का पूर्व संकेत माना जाता है। तो यहाँ पर आपका चौथा वाला कथन गलत हो जाएगा। यहाँ पर आपका केवल दो और तीन कथन सही है, तो आपका सही आंसर है आठवें का बी, केवल दो और तीन। नौवां प्रश्न है आपका, मृदा परिच्छेदिका में विभिन्न परतों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पूछा गया है कौन सा कथन सही है। का संस्तर की रचना ढीली जनक सामग्री से होती है। गा संस्तर मृदा निर्माण प्रक्रिया में अंतिम अवस्था है। खा संस्तर में जैव पदार्थ के साथ साथ खनिज पदार्थ भी होते हैं। देखिए आपकी जो संस्तर की तीन व्यवस्थाएं हैं, आपकी का संस्तर, फिर आपका खा संस्तर आ जाता है और उसके बाद गा संस्तर आ जाता है। तो संस्तर नामक तीन परतों की व्यवस्था को मृदा परिच्छेद का कहा जाता है, ये ध्यान देना। यहाँ पर सबसे निचली वाला यानी सबसे ये जो गा वाला संस्तर होता है ये जनक संस्तर माना जाता है, यानी सबसे पहले इसी की रचना होती है, उसके बाद फिर आपका खा बनता है, फिर का बनता है। तो यहाँ पर आपका पहला वाला जो कथन है ये गलत हो जाएगा। यहाँ पे लिखा हुआ है का संस्तर की रचना ढीली जनक सामग्री से होती है, ये गलत है। का संस्तर सबसे ऊपरी खंड होता है और यहाँ पौधों की वृद्धि के लिए अनिवार्य जैव पदार्थों का खनिज पदार्थ और पोषक तत्वों और जल से संयोग होता है और का संस्तर की रचना सबसे बाद में होती है। तो जो यहाँ पर का की विशेषता बताई गई है वो गलत है, ये जो विशेषता है ये गा की विशेषता है। तो गा संस्तर की रचना जो होती है ढीली जनक सामग्री से होती है और यह परत मृदा निर्माण प्रक्रिया की प्रथम अवस्था होती है, यानी सबसे पहले गा वाली परत बनती है। तो यहाँ पर आपका बी वाला कथन भी गलत हो जाएगा। यहाँ पे लिखा हुआ है गा संस्तर मृदा निर्माण की प्रक्रिया में अंतिम अवस्था है, जो कि गलत है। ये पहली अवस्था है, पहले गा वाली परत बनती है, उसके बाद फिर खा, उसके बाद फिर का बनती है। तो आपका सेकंड वाला भी यहाँ पर गलत है। खा वाला कथन आपका जो तीसरा तीसरा वाला कथन जो है ये सही है। खा संस्तर, का संस्तर और गा संस्तर के मध्य संक्रमण खंड है, जिसे नीचे और ऊपर दोनों से पदार्थ प्राप्त होता है। इसमें कुछ जैव पदार्थ होते हैं और कुछ खनिज पदार्थ का अपक्षय यहाँ पर स्पष्ट नजर आता है। तो यहाँ पर आपका तीसरा वाला कथन जो है ये सही है। आपका सही आंसर है नौवें का सी, केवल थर्ड। दसवां प्रश्न है आपका, द्विवार्षिक वैश्विक सड़क सुरक्षा अभियान संयुक्त राष्ट्र वैश्विक सड़क सुरक्षा सप्ताह की मेजबानी किसके द्वारा की जाती है? वैश्विक सड़क सुरक्षा साझेदारी, विश्व स्वास्थ्य संगठन, अंतर्राष्ट्रीय परिवहन मंच, विश्व बैंक की वैश्विक सड़क सुरक्षा सुविधा।
संयुक्त राष्ट्र वैश्विक सड़क सुरक्षा सप्ताह, जिसको हम the United Nations Global Road Safety Week, जिसको शॉर्ट में U N G R S W के नाम से भी जाने जा, जानते हैं, एक द्विवार्षिक वैश्विक सड़क सुरक्षा अभियान है और इसकी मेजबानी विश्व स्वास्थ्य संगठन के द्वारा की जाती है, डब्ल्यू एच ओ के द्वारा की जाती है और ये 2007 से शुरू किया गया था। तो यहाँ पर आपका सही आंसर है दसवें का बी वाला। ग्यारहवां प्रश्न है अब आपका, अंतः उष्णकटिबंधीय अभिसरण क्षेत्र I T C Z के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पूछा गया है कौन सा कथन यहाँ पर सही है। पहला है I T C Z निम्न वायुदाब वाला क्षेत्र है जो सूर्य की आभासी गति के साथ विस्थापित होता है। भारत में उष्णकटिबंधीय चक्रवातों के मार्ग मुख्यतः I T C Z की स्थिति से निर्धारित होते हैं। I T C Z की फुल फॉर्म आप जानते होंगे, इंटर ट्रॉपिकल कन्वर्जेंस जोन। तो ये जो है ये भूमध्य रेखा पर स्थित निम्न वायुदाब का वाला क्षेत्र होता है और यहाँ पर व्यापारिक पवनें यानी उत्तर पूर्वी और दक्षिण पूर्वी व्यापारिक पवनें जो है ये आपस में मिलती हैं, इसलिए इस क्षेत्र में वायु जो होती है ऊपर की ओर उठने लगती है। यह अभिसरण क्षेत्र भूमध्य रेखा के लगभग समानांतर होता है, लेकिन सूर्य की आभासी गति के साथ यह उत्तर या दक्षिण की ओर विस्थापित होता रहता है। तो यहाँ पर आपका पहला वाला कथन बिल्कुल सही है। यहाँ पर आपका सेकंड वाला कथन भी सही है। यहाँ पे बताया गया कि भारत में उष्णकटिबंधीय चक्रवातों के मार्ग मुख्यतः I T C Z की स्थिति से निर्धारित होते हैं। देखिए, बंगाल की खाड़ी में उत्पन्न होने वाले उष्णकटिबंधीय अवदाबों की बारंबारता हर साल बदलती रहती है और भारत के ऊपर इनके मार्ग का निर्धारण भी जो होता है वो I T C Z क्षेत्र के, जिसे सामान्यतः मानसून गर्त श्रेणी भी कहा जाता है, इसकी स्थिति के द्वारा होता है। तो यहाँ पर आपका सेकंड और पहला वाला कथन दोनों ही सही है। तो यहाँ पर आपका सही आंसर है आपका ग्यारह का सी, यानी एक और दो दोनों। बारहवां प्रश्न है आपका, उष्णकटिबंधीय कांटेदार वनों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पूछा गया है कौन सा कथन सही है। पहला है, ये वन उन क्षेत्रों में पाए जाते हैं जहां वर्षा 50 से 100 सेंटीमीटर के मध्य होती है। इन वनों में पौधे लगभग पूरे वर्ष पर्ण रहित रहते हैं और झाड़ियां जैसे लगते हैं। ये पश्चिमी घाट के पवन विमुख ढाल पर शुष्क प्रायद्वीप भूभाग में व्यापक रूप से फैले हुए हैं। देखिए, उष्णकटिबंधीय कांटेदार वन उन क्षेत्रों में पाए जाते हैं जहां वर्षा जो है 50 सेंटीमीटर से भी कम होती है, यानी यहाँ पर जो वर्षा जो होती है वो 50 सेंटीमीटर से कम होती है, ना कि 50 से 100 के मध्य होती है। तो यहाँ पर आपका पहला वाला कथन गलत हो जाएगा। यहाँ पर आपका सेकंड वाला कथन बिल्कुल सही है। इन वनों में पौधे लगभग पूरे वर्ष पर्ण रहित रहते हैं और झाड़ियों जैसे लगते हैं। तो यहाँ पर आपका सेकंड वाला कथन ये बिल्कुल सही है।
देखिए ध्यान देना, ये पश्चिमी घाट के पवन विमुख ढाल, पवन विमुख का मतलब क्या है कि जो पवन के बिल्कुल अपोजिट साइड में है। एग्जाम्पल मैं आपको दे रहा हूँ, इस साइड से पवन आ रही है, अब पवन यहाँ टकराएगी तो यहाँ पर ये पवनाभिमुख ढाल जो है यहाँ पर तो अच्छी खासी वर्षा होगी, लेकिन पवन का जो विमुख ढाल है, अपोजिट साइड वाला ढाल जो है, जिसको वृष्टि छाया क्षेत्र कहते हैं, वृष्टि छाया क्षेत्र वाला जो ढाल है, यहाँ पर वर्षा बिल्कुल नहीं होगी। तो ये पश्चिमी घाट के पवन विमुख ढाल पर शुष्क प्रायद्वीपीय भूभाग में व्यापक रूप से फैले हुए हैं, यानी वृष्टि छाया क्षेत्र में ये वनस्पतियां जो होंगी वो आपकी उष्णकटिबंधीय कांटेदार वनों वाली होंगी। तो यहाँ पर आपका तीसरा वाला कथन सही है। यहाँ पर आपका केवल दो और तीन कथन सही है, तो आपका सही आंसर है बारह का बी, केवल दो और तीन। तेरहवां प्रश्न है आपका, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पूछा गया है कौन सा कथन सही है। ठंडी जलवायु की मृदा में ह्यूमस की मात्रा बहुत कम होती है। ठंडी जलवायु में जीवाणु वृद्धि और क्रियाशीलता तीव्र होती है, जिससे मृदा में ह्यूमस की मात्रा बहुत कम हो जाती है। देखिए जीवाणु क्रियाशीलता की तीव्रता ठंडी और गर्म जलवायु की मृदा के बीच के अंतर को दर्शाती है। ठंडी जलवायु में ह्यूमस जो है वो संचित हो जाता है। ठंडी जलवायु में जो मृदा में ह्यूमस जो होता है वो संचित हो जाता है, क्योंकि जीवाणुओं की विकास की गति जो होती है वो धीमी होती है। तो यहाँ पर आपका पहला वाला कथन गलत हो जाएगा। यहाँ लिखा हुआ है ठंडी जलवायु में मृदा में ह्यूमस की मात्रा बहुत कम होती है, नहीं, यहाँ पर बहुत कम नहीं होती बल्कि बहुत अधिक होती है, क्योंकि यहाँ पर ह्यूमस जो है संचित होता रहता है। आपका सेकंड वाला कथन भी गलत है। यहाँ पे बोला गया ठंडी जलवायु में जीवाणु वृद्धि और क्रियाशीलता तीव्र हो जाती है, नहीं, तीव्र नहीं होती, बहुत मंद हो जाती है, क्योंकि जीवाणु जो है ठंडी जलवायु में क्रियाशील नहीं हो पाता है और इसकी वजह से क्या है, यहाँ पे मिट्टी में ह्यूमस की मात्रा बहुत कम नहीं होती बल्कि बहुत अधिक होती है। तो यहाँ पर आपका एक और दो दोनों ही कथन गलत है, तो आपका सही आंसर है तेरह का डी, ना तो एक सही है और ना ही दो। चौदहवां प्रश्न है आपका, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पूछा गया है कौन सा कथन सही है। पूर्वी घाट की तुलना में पश्चिमी घाट अधिक ऊंचे हैं। पूर्वी घाट की तुलना में पश्चिमी घाट नदियों द्वारा अत्यधिक अपरदित हैं। पश्चिमी घाट और पूर्वी घाट नीलगिरी पहाड़ियों में आपस में मिलते हैं। देखिए आपका पहला वाला कथन यहाँ पर बिल्कुल सही है, पूर्वी घाट की तुलना में पश्चिमी घाट अधिक ऊंचे हैं। सेकंड वाला जो कथन है, ये वाला कथन भी आपका जो है यहाँ पे बोला गया पूर्वी घाट की तुलना में पश्चिमी घाट नदियों द्वारा अत्यधिक अपरदित हैं, ये कथन गलत है। पूर्वी घाट जो है पश्चिमी घाट की तुलना में नदियों के द्वारा अत्यधिक अपरदित है, वहीं पश्चिमी घाट को केवल दर्रों के द्वारा ही पार किया जा सकता है। तो यहाँ पर आपका सेकंड वाला जो कथन है ये गलत हो जाएगा। तीसरा वाला जो कथन है ये बिल्कुल सही है, पश्चिमी घाट और पूर्वी घाट नीलगिरी की पहाड़ियों में आपस में मिलते हैं, तो यहाँ पर तीसरा वाला कथन यहाँ पर सही है। प्रायद्वीपीय पठार की सबसे ऊंची चोटी जो है आप जानते ही होंगे अनाईमुदी है, ये आपकी अनाईमुदी है और इसकी हाइट जो है वो छब्बीस सौ पचानवे मीटर है। और इसके बाद दूसरी सबसे ऊंची चोटी जो है प्रायद्वीपीय पठार की वो डोडा बेटा है, ये भी जान लीजिए, डोडा बेटा दूसरी सबसे ऊंची चोटी है और डोडा बेटा की जो हाइट है छब्बीस सौ सैंतीस मीटर है।
तो यहाँ पर आपका जो सही आंसर है केवल एक और तीन, यानी डी वाला। पंद्रहवां प्रश्न है आपका, पार्थिव और जोवियन ग्रहों के मध्य निम्नलिखित अंतर पर विचार कीजिए। पूछा गया है कौन सा कथन सही है। पार्थिव ग्रहों के विपरीत जोवियन ग्रहों के वायुमंडल में बहुत अधिक गैस और धूल होती है। पार्थिव ग्रहों में जोवियन ग्रहों की तुलना में गुरुत्वाकर्षण अधिक होता है। हमारे सौरमंडल में आठ ग्रह हैं, इसका क्रम आपको पता ही होगा। पहले बुध आ जाता है, उसके बाद आपका शुक्र है, फिर आपकी पृथ्वी है, फिर आपका यहाँ पर मंगल आ जाएगा, इसके बाद आपका मंगल है, और फिर इधर आपका बृहस्पति है, इसके बाद आपका शनि आ जाएगा, इसके बाद आपका अरुण है, और फिर आपका एंड में वरुण आ जाता है। ऐसे करके आपके आठ ग्रह हैं, ये आप सब लोग जानते होंगे। इनके यानी मंगल और बृहस्पति के बीच में आपकी क्षुद्र ग्रह की पट्टी है। तो शुरुआत के जो चार ग्रह हैं, शुक्र पृथ्वी, सॉरी बुध शुक्र पृथ्वी मंगल, जो चार ग्रह हैं, इन्हें इनर प्लेनेट बोला जाता है, यानी भीतरी ग्रह बोला जाता है, और इन्हें आउटर प्लेनेट वाले ग्रह बोला जाता है, यानी बाहरी वाले। तो ये बुध शुक्र पृथ्वी और मंगल हैं, इनको पार्थिव ग्रह बोला जाता है, इनको पार्थिव बोला जाता है, और इनको जो है जोवियन बोला जाता है, इनको जोवियन बोला जाता है। ये सब मैं पढ़ा चुका हूं आपको, आपको याद भी होगा। तो पार्थिव ग्रह क्यों बोला जाता है? पार्थिव ग्रह इसलिए कहलाते हैं कि ये पृथ्वी की भांति सेलों और धातुओं से निर्मित हैं और अपेक्षाकृत अधिक घनत्व वाले ग्रह हैं। तो और बाद बाकी जो अन्य चार जोवियन ग्रह हैं तो वो गैस से निर्मित विशाल ग्रह हैं। तो यहाँ पर आपका पहला वाला कथन बिल्कुल सही है कि पार्थिव ग्रहों के विपरीत जोवियन ग्रहों के वायुमंडल में बहुत अधिक गैस और धूल होती है। अब देखिए, पार्थिव ग्रह जो है वो जोवियन की तुलना में आकार में छोटे हैं, जोवियन वाले ग्रह जो हैं इनसे काफी बड़े हैं। तो पार्थिव ग्रह जोवियन ग्रहों से छोटे हैं, इसलिए इन ग्रहों पर गुरुत्वाकर्षण जो है पार्थिव पर कम होता है, जबकि जोवियन वालों पर गुरुत्वाकर्षण अधिक होता है। तो यहाँ पर आपका सेकंड वाला गलत हो जाएगा। यहाँ पे लिखा हुआ पार्थिव ग्रहों में जोवियन ग्रहों की तुलना में गुरुत्वाकर्षण अधिक होता है, जो कि गलत है। नहीं, जोवियन वालों पर गुरुत्वाकर्षण अधिक होता है, पार्थिव में कम होता है। रीजन ये है कि पार्थिव ग्रह आकार में छोटे हैं, जबकि जोवियन ग्रह पार्थिव की तुलना में आकार में बड़े हैं। तो यहाँ पर आपका केवल पहला वाला कथन सही है, तो आपका सही आंसर है पंद्रह का ए, केवल एक। तो ये था हमारा आज का वीडियो। आई होप आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। आप लोग इस वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। तो चलिए आज के लिए बस इतना ही। Thanks for watching. जय हिंद।